आप अपनी जरूरत के मुताबिक Atlantis मशीन के फीचर्स को सेट कर सकते हैं पाउडर की मात्रा बढ़ाने के लिए पहले Stop बटन तीन सेकंद्स दबा कर प्रोग्रामिंग मोड में जाएं डिस्प्ले पर दिखेगा Premix 1 3.75 अब कैनिस्टर 1 की ड्रिंक में पाउडर की मात्रा बढ़ाने के लिए कॉफी बटन को दबाएं पाउडर की मात्रा कम करनी हो तो T का बटन दबाएं ये करने के बाद Half बटन जरूर दबाएं तभी आपकी Changes सेव के जाएंगे कैनिस्टर 2 की ड्रिंक में यही करने के लिए पहले प्रोग्रामिंग मोर्ड में जाएं अब स्टॉप का बटन बार बार दबाएं जब तक डिस्प्ले पर Premix 2 3.75 ना दिखें अब सेम प्रोसेस फॉलो कीजे हर कप में पानी की मात्रा बदलने के लिए स्टॉप बटन को 3 सेकंद्स तक दबाकर प्रोग्रामिंग मोर्ड में जाएं अब स्टॉप बटन को बार बार दबाएं जब तक डिस्प्ले पर Water 1 ना दिखें ड्रिंक 1 में पानी बढ़ाने के लिए कॉफी बटन दबाएं और पानी कम करने के लिए टी बटन दबाएं चेंजेस सेफ करने के लिए हाफ बटन जरूर दबाएं ड्रिंक 2 में पानी की मात्रा बदलने के लिए प्रोग्रामिंग मोर्ड में जाएं अब बार बार स्टॉप बटन दबाएं जब तक डिस्प्ले पर Water 2 ना दिखें अब सेम प्रोसेस फॉलो कीजे पानी का टेंपरचर बदलने के लिए स्टॉप बटन 3 सेकंड्स तक दबाकर प्रोग्रामिंग मोर्ड में जाएं अब स्टॉप बटन को दबाती रहें जब तक डिस्प्ले पर आपको टेंपरचर 8-8 ना दिखें टेंपरचर बढ़ाने के लिए कॉफी बटन दबाई और कम करने के लिए टी बटन दबाई चेंजस सेफ करने के लिए हाफ बटन जरूर दबाई याद रहें आपके सी भी समय हमसे संपर्क कर सकते हैं